पिछले एपिसोड में हमने समझने की कोशिश की कि cancer क्या होता है, क्यों होता है और इतना ज़्यादा क्यों बढ़ रहा है। हमने ये भी जानने की कोशिश की कि cancer जितना दिखाई देता है उससे दस गुना ज़्यादा हो गया है और हर तीसरे परिवार में ये पहुँच गया है। हमने वारबर्ग इफ़ेक्ट को भी जानने की कोशिश की, जो ये बताता है कि cancer सेल्स को ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है और क्यों शहरों में घटती हुई ऑक्सीजन cancer बढ़ोतरी का एक बहुत बड़ा कारण है। इस एपिसोड में हम बात करेंगे cancer के इलाजों को समझने की। आम धारणा ये है कि cancer लाइलाज है और ये धारणा गलत नहीं है। ऐसा नहीं है कि cancer से लोग ठीक नहीं होते हैं, युवराज सिंह ठीक हो गए लेकिन स्टीव जॉब्स नहीं हो पाए। मनोहर पर्रिकर और इरफान को लेकर सब दुआएँ कर रहे हैं। Cancer ट्रीटमेंट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जो इसकी अप्रोचेज़ हैं वो बहुत वायलेंट हैं, बहुत हिंसक हैं। पूरा जो फोकस है वो इस बात पर है कि cancer सेल्स को कैसे मारा जाए। Cancer रिसर्च का इस बात पे कोई फोकस नहीं है कि वो चीज़ें पता की जाएँ कि शरीर की कौन सी कमज़ोरियाँ हैं जिनकी वजह से cancer हुआ और क्या हम शरीर की कोई मदद कर सकते हैं इस चीज़ के लिए कि शरीर खुद cancer को ठीक करे। तो ये सबसे बड़ी मुश्किल है। तो cancer के Treatments में बहुत कॉम्प्लिकेशंस हैं। एक तो इनकी इफ़ेक्टिवनेस बहुत कम है और दूसरा एडवर्स इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा है। आइए हम इनको समझने की कोशिश कर लेते हैं। तो तीन तरीके हैं cancer को ट्रीट करने के। पहला तरीका है सर्जरी। ये कंपैरेटिवली लेस प्रॉब्लम प्रॉब्लमेटिक है। आ, इसमें करते ये हैं कि जहाँ cancer हुआ है, जहाँ ट्यूमर है, उस पार्ट को शरीर से बाहर निकाल देते हैं। लेकिन इस तरीके की लिमिटेशन ये है कि ये सिर्फ तभी किया जा सकता है जबकि cancer यहाँ वहाँ फैला हुआ ना हो। अगर cancer कई जगह फैला हुआ है, ट्यूमर्स छोटे-छोटे हैं, तब सर्जरी नहीं की जा सकती है। और सर्जरी का एक प्रॉब्लम यह है कि कई दफ़ा सर्जरी करते समय कुछ cancer सेल्स इधर-उधर चली जाती हैं और अगर वो चली गई तो फिर नए ट्यूमर बन सकते हैं। Cancer ट्रीटमेंट का दूसरा तरीका है रेडिएशन। और रेडिएशन एक तरह से cancer सेल्स को एटम बम से उड़ा देने का तरीका है। और रेडिएशन के लिए ये डिसाइड कर पाना, ये डिफ्रेंशिएट कर पाना कि कौन सी सेल नॉर्मल सेल है, कौन सी सेल cancer सेल है, ये बहुत मुश्किल है। तो रेडिएशन से cancer सेल्स डिस्ट्रॉय होती हैं, लेकिन नॉर्मल सेल्स का भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। एक पॉइंट ये भी है कि रेडिएशन अपने आप में cancer का एक बहुत बड़ा कारण है।
तो ये भी अक्सर होता है कि आपने रेडिएशन थेरेपी की और उससे कुछ cancer सेल्स डिस्ट्रॉय हुई, लेकिन कई नॉर्मल सेल्स कैंसरस हो जाती हैं। तो नतीजा ये होता है कि हम एक तरह का cancer ट्रीट करते हैं और दूसरे तीसरे तरीके का cancer तैयार हो जाता है। cancer ट्रीटमेंट का जो तीसरा तरीका है वो है कीमोथेरेपी का, और कीमोथेरेपी में कुछ ऐसी दवाइयाँ जो बहुत जहरीली होती हैं उनको शरीर में दिया जाता है ताकि cancer सेल्स मर जाएं। अब इनकी समस्या भी रेडिएशन जैसी है, जैसे रेडिएशन में ये रेडिएशन को डिफ्रेंशिएट कर पाना कि कौन सी सेल नॉर्मल है कौन सी कैंसरस है, यही मुश्किल कीमोथेरेपी में भी है। तो जो कीमोथेरेप्यूटिक एजेंट है वो ये डिफ्रेंशिएशन नहीं कर पाते हैं, इसलिए नॉर्मल सेल्स का भी बहुत नुकसान होता है। और कई कीमोथेरेप्यूटिक एजेंट खुद कैंसरस हैं। आ, पिछले साल अल्बर्ट आइंस्टाइन इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट आई है जिसने ये कहा है कि कई दफ़ा कीमोथेरेपी करने से cancer और कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। एक बहुत बड़ी स्टडी हुई है हज़ारों पेशेंट्स को लेके, जिसका कंक्लूज़न ये था कि कीमोथेरेपी सिर्फ 2-3% लोगों पे कारगर है। और 2016 में एक रिपोर्ट आई थी जो ये कहती है कि कई अस्पतालों में 50% मरीज़ cancer की बजाय कीमोथेरेपी से मर रहे थे। एक ये धारणा भी है कि जब डॉक्टरों से पूछा जाता है कि अगर मान लो उनको cancer हुआ तो वो cancer कीमोथेरेपी लेंगे या नहीं, तो ज़्यादातर डॉक्टर्स का जवाब होता है नहीं, वो अपने लिए कीमोथेरेपी नहीं लेंगे। तो अब ये सवाल उठता है कि जब ये सारे तरीके इतने घातक हैं, इतने नुकसानदेह हैं, तो ये प्रचलन में ही क्यों हैं? तो इसकी दो एक्सप्लेनेशन हो सकती हैं। पहली बात यह है कि मरता क्या ना करता। तो जब मौत सिर पे खड़ी हो, सिचुएशन इतनी प्रॉब्लमेटिक हो, तो कुछ भी ट्राई करना जायज़ हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि जब आप इतनी बेबसी में हों तो आपको एक्सप्लॉइट कर लेना आसान होता है, चाहे वो तंत्र मंत्र वाले हों उनके लिए, चाहे आयुर्वेद वाले हों उनके लिए, और चाहे वो पांच सितारा अस्पताल हो। आपको लगेगा कि मैंने बहुत निराशा की बात की, मैंने निराशा की बात की है, लेकिन सच्चाई यही है। और हम जितना जल्दी इसको समझें उतना अच्छा है। और समझने की दो बातें हैं। पहली बात यह कि cancer लाइलाज है, और दूसरी बात यह कि ये बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तो समझदारी इसमें है कि हम cancer prevention की तरफ ध्यान दें, और cancer prevention कैसे करना है ये बात करेंगे हम अगले एपिसोड में।